हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे सैमसंग गैलेक्सी A12 के कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में। बेसिकली मैं आप लोग को ऑटोमेटिक तरीका बताने वाला हूँ यहाँ पे कि जिससे आप लोग कॉल रिकॉर्ड यहाँ पे कर पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। देखिए आप लोग को ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले फ़ोन मैनेजर ओपन करना है और सिंपली थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेटिंग में क्लिक कर देना है। थर्ड ऑप्शन है रिकॉर्डिंग कॉल्स का, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। फर्स्ट ऑप्शन है नोटिफिकेशंस का, यहाँ पे आप लोग अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन अलाउ कर सकते हैं जिसमें आप लोगों को पता चल जाए कि कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है ना। सेकंड ऑप्शन है ऑटो रिकॉर्डिंग का, इस पर क्लिक करना है। ये ऑप्शन आप लोग को अभी डिसेबल दिख रहे होंगे, ठीक है ना। अगर आप लोग इसको ऑन करते नीचे के ऑप्शन इनेबल हो जाते हैं जिसमें आप लोग कुछ कैटेगरी मिल जाती है, जैसे कि आप लोग पूरे नंबर्स पे कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, ऑल नंबर्स पे, या फिर अन्य नंबर्स अनसेव नंबर पे आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, या फिर सेलेक्टेड नंबर जिसमें आप लोग अपने पर्सनल सेलेक्ट कर सकते हैं नंबर कि भाई इस इस नंबर को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो उसमें जैसे ही कॉल होगा रिसीव हम करेंगे कॉल को, वैसे ही ऑटोमेटिक कॉल जो है रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाती है। या फिर अगर आप लोग कॉल कर रहे अगला वाला रिसीव कर रहा है उस टाइम पे कॉल रिकॉर्ड स्टार्ट यहाँ पे ऑटोमेटिक तरीके से हो जाएगी। और जैसे कि मैंने आप लोगों को नोटिफिकेशन बताया उसमें आप लोगों को पता चल जाएगा कि हम यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये आप लोग यूज़ कर सकते हैं। रिकॉर्डेड कॉल्स पे क्लिक करके आप लोग हिस्ट्री चेक कर सकते हैं कि आज तक आपने कितनी कॉल रिकॉर्डिंग किया है। जो भी कॉल रिकॉर्डिंग आप लोग किए हैं वो आप लोग रिकॉर्डेड कॉल्स पे क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है ना। उसका आप लोग म्यूज़िक मतलब सुन सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। सो जो टॉपिक था हमने कवर कर दिया। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.